नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। मौनी अमावस्या आज रात बस थोड़ा सा हल्दी 30 मिनट में इच्छा पूर्ति समझो। साल की सबसे बड़ी मौनी अमावस्या आज गुरुवार के दिन, माघ महीने के कृष्ण पक्ष के दिन यह मनाई जाती है। और आज के दिन नदी सरोवर में स्नान करने से खूब यानी कि शुभ फल की प्राप्ति होती है, जीवन में कष्ट दूर होते हैं और जीवन में धन संपदा आती है। और आज के दिन यानी कि मौनी अमावस्या के दिन माता लक्ष्मी जी के निमित्त कुछ न कुछ हम अर्पित भी करते हैं। आज हम आपको एक ऐसे प्रयोग यानी एक छोटे से प्रयोग के बारे में बताएंगे। एक हल्दी का छोटा सा प्रयोग करना है ताकि आप अपने जीवन के, आप अपने दुर्भाग्य को सौभाग्य में बदल सके। जीवन में जितनी भी आपकी इच्छाएं हैं उन इच्छाओं की पूर्ति हो सके। वैसे तो अमावस्या के दिन आप दीपक जलाइए, आप अपने दरवाजे पे जलाइए, पूजा स्थान पर जलाइए। और आज के दिन शनि देव की भी पूजा आराधना करनी चाहिए, क्योंकि आज शनि देव का जन्म हुआ था अमावस्या के दिन। खासकर माता जी को यानी माता लक्ष्मी जी को प्रसन्न करने के लिए आज आपको कुछ न कुछ अर्पित करना चाहिए। माता लक्ष्मी जी के सामने आप चाहें उनको पुष्प अर्पित कर सकते हैं, लाल कपड़े पे बांध के आप उन्हें यानी कि कई चीज़ें अर्पित कर सकते हैं, जैसे कमल गट्टे का माला अगर उन्हें आज अर्पित करें तो जीवन में कभी भी दुर्भाग्य का सामना नहीं करना पड़ता। जीवन में हमेशा सुख संपदा आता है। लेकिन हम आपको एक छोटा सा प्रयोग हल्दी का बताएंगे, माता लक्ष्मी जी को कैसे अर्पित करें एक छोटा सा, बस थोड़ा सा हल्दी, ताकि आपके जीवन की सारी इच्छाओं की पूर्ति हो। क्योंकि साल की सबसे बड़ी आज रात यानी कि अमावस्या है, बस थोड़ा सा हल्दी का प्रयोग करना है। करेंगे क्या, आपको एक पीले कपड़े पे हल्दी ले लेना है। हल्दी में आप सुपारी, लौंग, इलायची रख लें और उसको आप गांठ बांध के पूजा स्थान पे बैठ जाइए। पूजा स्थान पे रख के और वहीं पर अपने मन की जितनी भी इच्छाएं हैं आप बोल दीजिए मन ही मन में। और उसके बाद क्या करें कि इसको आप कम से कम यानी कि इसको पूरी रात पूजा स्थान पर रहने दें। और उसके बाद अगले सूर्योदय से पहले इस पोटली को, जो पोटली में आपने हल्दी रखा है, सुपारी, लौंग, इलायची, इसको सीधे ले जाकर आप अपने जहां कीमती सामान रखते हैं अलमारी में, वहां पर आप जाकर इसे रख दें। धन की बरकत हमेशा होगी, धन की कमी कभी नहीं होगी। जीवन में धन संपदा खूब आएगा, खूब बरकत करेंगे, कभी भी धन की कमी नहीं आएगी। कैसे करेंगे? हल्दी का एक छोटा सा प्रयोग करें। हल्दी आपको एक लाल यानी कि पीले कपड़े पे बांध के उसमें इलायची, लौंग और सुपारी रख के माता लक्ष्मी जी को अर्पित कर दें। और उसके बाद अगले सूर्योदय से पहले इसे अपने कीमती जहां खजाना रखते हैं वहां पर अलमारी में रख दें। जीवन में धन की कमी कभी नहीं होगी। आप चाहते हैं कि इच्छा की पूर्ति हो, जीवन में धन संपदा हमेशा बना रहे, खूब तरक्की हो, माता लक्ष्मी हमेशा प्रसन्न रहे, तो इस हल्दी का छोटा सा प्रयोग जरूर करिए। तो दोस्तों कमेंट सेक्शन में सच्चे दिल से जय मां लक्ष्मी अवश्य लिखें। जाते जाते वीडियो को लाइक जरूर करिए, नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और उसे शेयर करिए। जय मां लक्ष्मी।